आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि निम्न नाभिकीय अभिक्रियाओं में X की पहचान कीजिए, ठीक है। क्या दिया गया? कार्बन दिया गया है, जिसका छः का मतलब क्या है कि परमाणु क्रमांक उसका छः और परमाणु भार उसका बारह है, ठीक है। हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक है और हाइड्रोजन का जो परमाणु भार है वो भी एक ही है। तो इससे इन दोनों के मिलने से क्या हुआ कि एक X हमारा उत्पन्न हुआ, ठीक है। तो इस X को ही हमें पहचानना है कि ये क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कार्बन के नाभिक में आवेश कितना है, ठीक है। तो Q यहाँ पर क्या लिखेंगे, सिक्स सी बारह, ठीक है। तो कार्बन के नाभिक में आवेश कितना है, तो हम लोग क्या देखते हैं कि परमाणु क्रमांक जितना होता है, ठीक है, सिक्स है, तो इसमें ई का हम लोग गुणा कर देंगे तो इतना आवेश क्या है कार्बन के नाभिक में होगा, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम देखें Q जो किसके हाइड्रोजन के नाभिक में कितना होगा, ठीक है, आवेश हम लोग देख रहे हैं किसके हाइड्रोजन के नाभिक में, तो इसका परमाणु क्रमांक कितना है, एक है, तो एक में क्या करेंगे ई का मल्टीप्लाई कर दे, ई का गुणा कर देंगे, तो यानी कि जो हाइड्रोजन है उसके नाभिक में इतना आवेश हो गया, ठीक है। तो हम लोग निकाल लें कि X जो है, ठीक है, X के नाभिक में कितना आवेश होगा, ठीक है, वो हम निकाल लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि X क्या होगा। तो हम लोग यहाँ पर लगा देते हैं आवेश संरक्षण का नियम, ठीक है। क्या लगा देते हैं, आवेश संरक्षण का नियम, ठीक है। तो उसके हिसाब से क्या मतलब है, तो आवेश संरक्षण के नियम से मतलब ये है कि जो कि अभिक्रिया होती है उसका कुल जो आवेश होता है वो क्या होता है, संरक्षित रहता है, ठीक है। तो इधर साइड का या कहें जो अभिक्रिया के इस तरफ का जो कुल आवेश होगा वो अभिक्रिया के इस तरफ के कुल आवेश के बराबर होगा, यानी कि अभिकारक और उत्पाद का जो आवेश होता है वो हमेशा क्या रहेगा, बराबर रहेगा। तो उत्पाद का जो आवेश है या उत्पाद के नाभिक का जो आवेश है वो किसके बराबर होगा, अभिकारक के नाभिकों में आवेश कितना है, ठीक है। तो क्यू एक्स बराबर किसके होगा, क्यू सिक्स सी बारह प्लस क्यू कौन सा, वन एच वन, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे तो कितनी आ जाएगी, तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी, इसमें हमारे छः सिक्स ई इलेक्ट्रॉन है, इसमें क्या है वन ई, इतना आवेश है, ठीक है। तो क्यू एक्स की वैल्यू क्या आ गई, सेवन ई, यानी कि इतना आवेश है हमारे एक्स के नाभिक में, ठीक है, सेवन ई, ठीक है।
तो सेवन ई जो है वो आवेश हो गया और ये सेवन जो अंक है ये क्या बता रहा है? ये ये बता रहा है कि X का जो परमाणु क्रमांक है, ठीक है, क्या है? परमाणु क्रमांक जो है वो कितना है? सेवन है या क्या है? सात है, ठीक है। तो सात परमाणु क्रमांक वाला जो हमारा तत्व है वो कौन सा है? नाइट्रोजन है, ठीक है। कौन सा है? नाइट्रोजन है, ठीक है। तो ये जो हमारा X एलिमेंट था, ठीक है, X तत्व था, वो क्या है? नाइट्रोजन है, ठीक है। यही हमसे कहा गया था कि पहचानिए कि X आखिर है क्या, तो X क्या है? X हमारा नाइट्रोजन है, ठीक है। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।